विधानसभा निर्वाचन 2022 को संपन्न कराने के लिए मतगणना संकलन पर्यवेक्षक, मतगणना पर्यवेक्षक, मतगणना सहायक, मतगणना माइक्रो ऑब्जर्वर का प्रथम प्रशिक्षण जिला पंचायत सभागार रविंद्र नगर धूस में कराया गया। मतगणना कर्मियों को बताया गया कि मतों की गणना निर्वाचन प्रक्रिया का सबसे महत्वपूर्ण चरण है। आप न केवल सावधानीपूर्वक मतों की गणना की कार्यवाही करें, बल्कि मतगणना हॉल के अंदर अनुशासित तरीके से कार्य करें। मतगणना हॉल में मोबाइल, लाइटर, आईपैड, कैलकुलेटर, पान, पान मसाला, सिगरेट ले जाने पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध है। मतगणना प्रक्रिया की वीडियोग्राफी की जाएगी, जिससे आपकी प्रत्येक गतिविधि पर नजर रहेगी। इस अवसर पर जिलाधिकारी एस राजलिंगम, मुख्य विकास अधिकारी अनुज मलिक, अपर जिलाधिकारी देवी दयाल वर्मा, परियोजना निदेशक राजनाथ भगत, बी आर मौर्य, खादी ग्रामोद्योग अधिकारी ए के पाल व अन्य संबंधित अधिकारीगण मौजूद रहे। तो सियासत से जुड़ी खबर है और लखनऊ से खबर है। मयंक जोशी के सपा ज्वाइन करने पर बीजेपी प्रवक्ता हरीश चंद्र श्रीवास्तव ने कहा है कि रीता बहुगुणा जोशी कांग्रेस छोड़कर भाजपा में आई, उनको पूरा सम्मान मिला, विधानसभा और लोकसभा चुनाव लड़वाया गया, लेकिन इसके बावजूद अगर मयंक जोशी सपा में शामिल हुए तो यह उनकी व्यक्तिगत सोच है। समाजवादी पार्टी प्रदेश भर में अराजकता के नाम से जानी जाती है और अगर मयंक जोशी सुशासन को छोड़कर कुशासन में जाना चाहते हैं तो यह उनका अपना निजी फैसला है।
आदरणीय रीता बहुगुणा जोशी जी भारतीय जनता पार्टी की सम्मानित संसद सदस्य हैं और वह कांग्रेस पार्टी छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में आई थी। भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व ने उनको विधानसभा का चुनाव लड़ाया और uttar pradesh सरकार में वो सम्मानित कैबिनेट मिनिस्टर रही और पुनः उनको लोकसभा में उनको अवसर दिया और वो सम्मानित लोकसभा सदस्य हैं। और इसके बावजूद अगर मयंक जोशी जी समाजवादी पार्टी ज्वाइन किया उन्होंने, तो ये उनका व्यक्तिगत निर्णय हो सकता है। यद्यपि समाजवादी पार्टी समाज में जिस रूप में जानी जाती है, uttar pradesh के सभी नागरिक इस बात को जानते हैं कि समाजवादी पार्टी का मतलब अराजकता है।